वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to Ro Aro by study for civil services. Myself Alka Pandey. तो दोस्तों हम लोग देखेंगे इस वीडियो में फिजिक्स, ठीक है, और आज हम पढ़ेंगे उपग्रह के बारे में, यानी सैटेलाइट। तो उपग्रह क्या होते हैं? ऐसे आकाशीय पिंड जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वे उपग्रह कहलाते हैं, ठीक है। ये प्राकृतिक भी हो सकते हैं, कृत्रिम भी हो सकते हैं, ठीक है। प्राकृतिक उपग्रह जैसे कि आपका चंद्रमा है, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है, पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। ऐसे भी, और जो सैटेलाइट हम लोग लॉन्च करते हैं, ठीक है, कृत्रिम उपग्रह, वो भी सैटेलाइट ही कहलाते हैं, उपग्रह ही कहलाते हैं। आगे देखिए, चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का एक उपग्रह है और चंद्रमा के गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान का एक बटा छठवां भाग है। इसलिए चंद्रमा, चंद्रमा पर व्यक्ति का जो भार होता है वो पृथ्वी पर उसके भार का एक बटा छठवां भाग होता है, ठीक है। यानी आप कह सकते हैं कि पृथ्वी पर कोई व्यक्ति है और चंद्रमा पर कोई व्यक्ति है तो पृथ्वी पर उसका भार जो है वो चंद्रमा पे व्यक्ति के भार का छः गुना होगा। यानी अगर किसी व्यक्ति का भार जो है पृथ्वी पर छः किलो है तो चंद्रमा पर वही उसका भार एक किलो होगा, ठीक। तो भार हम लोग जानते ही हैं कि भार क्या होता है, एम जी होता है, यानी किसी भी व्यक्ति का द्रव्यमान और गुरुत्वीय त्वरण पर यह डिपेंड करता है, ठीक। पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो भार होता है वो गुरुत्वीय त्वरण पर डिपेंड करता है और पृथ्वी की त्रिज्या पर डिपेंड करता है। तो चलिए ये सब हम पढ़ चुके हैं। आगे देखेंगे उपग्रह की कक्षीय चाल, ठीक है। उपग्रह की कक्षीय चाल पर देखते हैं तो इसमें है, जब कोई उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर वृत्तीय कक्षा में परिक्रमण करता है तो उस पर एक अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है, ठीक है। हमने पढ़ा था अभिकेंद्रीय बल और अपकेंद्रीय बल, हम दोनों पढ़ चुके हैं, ठीक है। और यह बल पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल होता है, ठीक। तो देखिए पृथ्वी है यहाँ पे, इसके चारों ओर कोई उपग्रह चक्कर लगा रहा है एक वृत्तीय कक्षा में, तो उस पर एक अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है और ये जो बल होता है ये पृथ्वी जो उस उपग्रह पर गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है वही होता है। और इसका मान क्या होता है, V zero equal to R E under root G upon R, ठीक है। आर ई क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या है और ये वी जीरो जो है वो कक्षीय चाल है, आर ई पृथ्वी की त्रिज्या है, अंडर रूट जी जो है आपका गुरुत्वीय त्वरण है। और ये कहते हैं उपग्रह की कक्षीय चाल द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। कैसे, आप ये देखिए फॉर्मूला देख लीजिए, ठीक है। इसमें कहीं पे भी द्रव्यमान का रोल नहीं है, ये द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है। अधिकतम ऊंचाई पर पृथ्वी की चाल न्यूनतम होती है, ठीक है। अधिकतम ऊंचाई पर पृथ्वी की चाल न्यूनतम होती है क्योंकि ये जो आपका कक्षीय चाल है वी जीरो ये व्युत्क्रमानुपाती है, है अपना ऊंचाई के, यानी व्युत्क्रमानुपाती है वन बटा आर के। अगर आर की वैल्यू ज़्यादा होगी तो कक्षीय चाल जो है वो कम होगी, आर की वैल्यू कम होगी तो कक्षीय चाल ज़्यादा होगी। कक्षीय चाल देख लीजिए, ये है आपका लगभग, ये है आठ किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक।
आगे बढ़ते हैं, आगे आता है आपका भू उपग्रह। भू उपग्रह का कॉन्सेप्ट देखते हैं तो भू उपग्रह वह पिंड है जो पृथ्वी के परितः परिक्रमण परिक्रमण करते हैं, ठीक। इसमें नाम से पता चल रहा है भू यानी पृथ्वी और उपग्रह जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इनकी गतियों ग्रहों की सूर्य के परितः गतियों के बहुत समान होती है, अतः केपलर के ग्रहीय गति नियम इन पर भी समान रूप से लागू होते हैं। केपलर के नियम हम लोगों ने पिछली कक्षा में, तो उसमें क्या था कि इनका जो पथ होता है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने का, वो दीर्घवृत्ताकार पथ होता है, उसकी एक नाभि पर सूर्य होता है, हमने ये देखा था। दूसरा ये देखा था कि समान समय में, ठीक है, उपग्रह जो है समान क्षेत्रफल तय करते हैं, ठीक है, यानी दूर वाले उपग्रह की गति जो है धीमी होगी और पास वाले उपग्रहों की गति जो होती है तेज होती है। और तीसरा हमने क्या देखा था, तीसरा रिलेशन क्या मैथमेटिकल देखा था, T square equal to T square proportional to A to the power three, ठीक। ये थे आपके केपलर के तीन नियम, इसको पिछली वीडियो में आप जाके डिटेल में पढ़ लीजिएगा। और विशेष बात यह है कि इन उपग्रहों की गति पृथ्वी के परितः कक्षाएं वृत्ताकार अथवा दीर्घवृत्ताकार हैं। और पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है, जो कि हम जानते हैं, जिसकी लगभग वृत्ताकार कक्षा है और लगभग सत्ताईस दशमलव तीन दिन का परिक्रमण काल है, ठीक है, और जो चंद्रमा के अपनी अक्ष के परितः घूर्णन काल के लगभग समान है। याद रखिएगा, चंद्रमा का सत्ताईस दशमलव तीन दिन का परिक्रमण काल होता है, ठीक है। आगे है तुल्यकाली तथा ध्रुवीय उपग्रह। तुल्यकाली तथा ध्रुवीय उपग्रह की बात करें तो उपग्रह जो पृथ्वी के विषुवत वृत्त के तल अर्थात निरक्षीय समतल में पृथ्वी के परितः वृत्तीय कक्षा में टी बराबर 24 घंटे के आवर्तकाल से परिक्रमण करते हैं, तुल्यकाली उपग्रह कहलाते हैं, ठीक है। तो ऐसे समझ लीजिए मोटी मोटी भाषा में कि ऐसे उपग्रह जिनका आवर्त परिक्रमण काल जो होता है 24 घंटे होता है, ठीक। स्पष्ट है, क्योंकि पृथ्वी समान आवर्तकाल से अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, अतः यह उपग्रह पृथ्वी के किसी भी बिंदु से स्थिर प्रतीत होगा, ठीक है। और पृथ्वी के पृष्ठ से इनकी अधिक ऊंचाई तक फेंकने के लिए अत्यंत शक्तिशाली रॉकेटों की रॉकेटों की आवश्यकता होती है। तो इसमें देखिए कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर उनका आवर्तकाल परिक्रमण काल पृथ्वी के बराबर है, ठीक है, जैसा पृथ्वी यहाँ पे है, कोई एक व्यक्ति यहाँ पे है और यहाँ पे अगर वो सैटेलाइट लॉन्च की जाती है पृथ्वी के आवर्तकाल के हिसाब से, यानी जिनका आवर्तकाल 24 घंटे है, अगर एक समय पर यहाँ पर व्यक्ति है और ये लॉन्च की जाती है तो देखिए 12 घंटे बाद भी व्यक्ति अगर यहाँ होगा तो सैटेलाइट यहाँ होगी, व्यक्ति जब यहाँ छः घंटे बाद यहाँ होगा तो सैटेलाइट यहाँ होगी, व्यक्ति छः घंटे बाद अगर इधर जाएगा तो वो भी सैटेलाइट भी इधर आ जाएगी। तो मतलब ये है कि इस किसी भी बिंदु से ये उपग्रह अगर उसका आवर्तकाल 24 घंटे होता है तो हमेशा स्थिर प्रतीत होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला कॉन्सेप्ट है आपका पलायन वेग का, यानी स्केप वेलोसिटी। तो ये क्या होता है कि पलायन वेग वह न्यूनतम वेग है जिससे किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकने पर वह पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के बाहर निकल जाता है, ठीक है।
देखिए इसमें क्या है कि वह न्यूनतम वेग जिससे किसी पिंड को ऊपर की ओर हम फेंकें ऊर्ध्वाधर और वो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकल जाए, और पृथ्वी के अगर गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकल जाएगा तो क्या होगा, वो अपना परिक्रमण करने लग जाएगा ऊपर, वो वापस पृथ्वी पे नहीं लौटेगा। और पलायन वेग से फेंकने के लिए पिंड को दी गई गतिज ऊर्जा क्या कहलाती है, पलायन ऊर्जा कहलाती है, ठीक। और यदि किसी पिंड को 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के वेग से ऊपर की ओर फेंका जाए तो वह पिंड पृथ्वी पर कभी लौटकर वापस नहीं आएगा, ठीक है। इससे क्या पता चलता है आपका कि पलायन वेग जो है वो पृथ्वी के लिए 1.2 किलोमीटर पर सेकंड है, ठीक है। अगर क्या है कि यदि किसी पिंड को 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के वेग से ऊपर की ओर फेंका जाए तो वह पिंड पृथ्वी पर कभी भी लौटकर नहीं आएगा। तो इसका क्या मतलब है कि 11.2 ही पृथ्वी के लिए वह न्यूनतम वेग है जिससे किसी पिंड को अगर ऊर्ध्वाधर फेंका जाएगा तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर चला जाएगा। यानी पृथ्वी के लिए पलायन वेग क्या है आपका, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, ठीक। आगे है चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं पाया जाता, ठीक है। वायुमंडल अनेक गैसों का मिश्रण है और चंद्रमा पर पलायन वेग का मान जो है लगभग 2.4 किलोमीटर पर सेकंड होता है और धरती पर तो हमने देख लिया 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। तो चंद्रमा पर पलायन वेग से गैस के अणुओं का वेग ज़्यादा होने के कारण वे वहाँ से पलायन कर जाते हैं, इसलिए चंद्रमा पर वायुमंडल संभव नहीं है, ठीक है। तो चंद्रमा पर क्यों नहीं वायुमंडल होता है, क्योंकि गैस के जो अणुओं का वेग है चंद्रमा के पलायन वेग यानी 2.4 किलोमीटर पर सेकंड से ज़्यादा हो जा होता है, ठीक है। इसलिए गैस गैस के अणु जो है रुक ही नहीं पाते हैं, वो पलायन कर जाते हैं, इसीलिए वहाँ पे वायुमंडल भी अनुपस्थित है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, उपग्रह के कक्षीय चाल तथा पलायन वेग में संबंध, ठीक है। तो पृथ्वी के समीप किसी उपग्रह की कक्षीय चाल अगर we zero है और पृथ्वी तल से फेंकी गई किसी वस्तु का पलायन वेग वी ई हो, तो देखिए इन दोनों में संबंध क्या होता है, V E equal to under root V zero, ठीक है। V E equal to under root V zero, ये इसको याद कर जाइए, जहाँ पे वी ई जो है वो पलायन वेग है और वी ज़ीरो क्या है, कक्षीय चाल है। स्पष्ट है, यदि किसी पृथ्वी के समीप चलकर काटते किसी ग्रह की कक्षीय चाल किसी कारणवश बढ़कर अंडर रूट टू गुनी हो जाए तो वह उपग्रह अपनी कक्षा को छोड़कर पलायन कर जाएगा, ठीक। आगे देखते हैं, अगला कॉन्सेप्ट है उपग्रह की ऊर्जा, ठीक है। उपग्रह की ऊर्जा क्या होती है, तो किसी कक्षा में घूमते हुए उपग्रह की कुल ऊर्जा, उसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग होती है, ठीक है। तो वही कॉन्सेप्ट है, जैसे आपकी कुल ऊर्जा का जो कॉन्सेप्ट रहता है मैकेनिकल एनर्जी का, कि भाई स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग होता है, उसी तरह उपग्रह की ऊर्जा क्या रहती है कि कुल ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग, ठीक है। तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला है आपका U equal to minus G M E M upon R और गतिज ऊर्जा का वही half G M E M upon R, ठीक है।
तो इसलिए उपग्रह की कुल ऊर्जा क्या हो गई आपकी? इन दोनों का योग करना होता है, दोनों को जोड़ना रहता है, जिसमें आपका आंसर आएगा उपग्रह की कुल ऊर्जा ई बराबर माइनस एक बटे दो G M E M upon R. ठीक, आगे है उपग्रह की बंधन ऊर्जा, बाइंडिंग एनर्जी ऑफ सैटेलाइट। तो देखिए बंधन ऊर्जा क्या होती है, सबसे पहले देख लेते हैं। किसी उपग्रह को उसकी कक्षा में पलायन कराने हेतु आवश्यक ऊर्जा की मात्रा उस उपग्रह की बंधन ऊर्जा कहलाती है। ठीक है, उसकी कक्षा में पलायन करने, पलायन कराने हेतु जितनी ऊर्जा की मात्रा जरूरी होती है। तो उपग्रह की बंधन ऊर्जा को कैसे डिस्क्राइब करेंगे? ये होता है आपका बराबर माइनस उपग्रह की कुल ऊर्जा बराबर उपग्रह की गतिज ऊर्जा, वो होगी आपकी G G M M upon two R. ठीक है, उपग्रह का परिक्रमण काल, time period of a satellite. तो इसमें क्या है, किसी उपग्रह द्वारा ग्रह के चारों ओर एक परिक्रमण पूर्ण करने में लगा समय उसका परिक्रमण काल कहलाता है। ठीक है, एक परिक्रमण ग्रह के चारों ओर एक चक्कर पूरा करने में, एक परिक्रमण पूरा करने में लगा समय। ठीक है, यहाँ से चले परिक्रमण करते हुए यहाँ तक पहुँचने में लगा समय वही परिक्रमण काल कहलाता है। वह उपग्रह जिसका आवर्तकाल 24 घंटे होता है भूस्थिर उपग्रह कहलाते हैं। ठीक है, मतलब जिसका आवर्तकाल पृथ्वी के बराबर होगा वो भू मतलब पृथ्वी भूस्थिर उपग्रह कहलाएंगे। ठीक, और भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी सतह से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। ठीक, और इसका फिर परिक्रमण काल की परिभाषा देख लेते हैं। परिक्रमण काल T equal to two pi under root R E plus H का क्यूब अपॉन स्मॉल जी यानी जी गुरुत्वीय त्वरण आर ई का स्क्वायर। ठीक है, ये आपका उपग्रह के परिक्रमण काल की परिभाषा है, जिसको रट जाइएगा, इतना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, कैलकुलेशन कम आता है आपके एग्जाम में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.